दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सरकार की रोजगार विरोधी नीति की। विद्यार्थी पूरे प्रदेश के इस समय आक्रोशित हैं और आक्रोश उनका तब बढ़ जाता है जब समाचार पत्रों के माध्यम से भ्रामक सूचनाएं दी जाती हैं। जैसे कि ये आज ही का समाचार पत्र है और लिखा हुआ है अधीनस्थ सेवा के पचास हजार पदों पर भर्तियां और अलग-अलग पदों का विवरण, बहुत सारी चीज़ें बताई जाती हैं, लेकिन भर्तियां धरातल पर कोई भी आती नहीं है। पिछले एक साल से अगर हम लोग देखें तो कोई भी शिक्षक भर्ती का बड़ा विज्ञापन नहीं आया, चाहे वो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की भर्ती हो, और यूपी ट्रिपल एस सी से भी एक भी भर्ती का विज्ञापन नहीं आया। इसी तरीके से पुलिस भर्ती बोर्ड का भी विद्यार्थी इंतजार करते रहे दरोगा भर्ती का, उसका भी विज्ञापन नहीं आया। लेकिन हकीकत क्या है वो इस समाचार पत्र में लिखी हुई है कि यूपी ट्रिपल एस सी पूरे वर्ष नहीं निकाली एक भी नई भर्ती। बेरोजगार युवाओं में नाराजगी, सोशल मीडिया पर आयोग के खिलाफ दे रहे हैं प्रतिक्रिया। आजकल सोशल मीडिया में देख देखा जाए तो वही वास्तविक मीडिया है और वहीं से सही जानकारी मिलती है। सोशल मीडिया की माने चाहे वो व्हाट्सएप के ग्रुप्स हों, चाहे वो फेसबुक ग्रुप्स हों, चाहे वो यूट्यूब हो, विद्यार्थी अपनी भड़ास खूब निकाल रहे हैं और हकीकत एक छात्र ही जान रहा है कि आखिरकार उत्तर प्रदेश में भर्तियों के बारे में क्या हो रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की कार्यशैली से अभ्यर्थियों में नाराजगी बढ़ रही है। एक वर्ष होने को है, आयोग ने एक भी नई भर्ती से जुड़ी कार्रवाई नहीं की है। मुख्यमंत्री के निर्देश के भी एक महीने से अधिक वक्त बीत गए हैं पर कोई हरकत नजर नहीं आ रही है। सत्रह सितंबर को प्रयागराज में और पूरे प्रदेश में एक विशाल प्रदर्शन हुआ था संविदा भर्ती का। तब मुख्यमंत्री की तरफ से ये बयान आया था कि तीन महीने के अंदर रिक्त पदों को भर दिया जाएगा। देखिए यहाँ पर यही बात लिखी हुई है कि खास बात यह है कि मुख्यमंत्री ने सितंबर में रिक्त पदों को भरने की कार्रवाई अगले छह महीने में पूरा करने का ऐलान किया था, लेकिन एक महीने से भी अधिक बीत जाने के बाद अब एक महीना नहीं, अब लगभग हो गए हैं चार महीने। जबकि वास्तविकता यही है कि उत्तर प्रदेश के जो विद्यार्थी हैं सरकार की रोजगार विरोधी नीति से बहुत ही ज़्यादा क्षुब्ध हैं, बहुत ही ज़्यादा दुखी हैं। पर यहाँ पर युवा मंच इसको लेकर के एक बहुत बड़ा प्रदर्शन करने वाला है और युवा मंच ने एक विज्ञप्ति जारी की है कि कल, यानी कल 25 दिसंबर है, लिखा है कि 25 दिसंबर से युवा मंच ने एक अभियान चलाने का निर्णय लिया है। इस संबंध में 25 दिसंबर को अपराह्न तीन बजे से सलोरी के दुर्गा पूजा पार्क में महत्वपूर्ण मीटिंग बुलाई गई है और इसकी जानकारी देते हुए युवा मंच के अध्यक्ष अनिल सिंह, महासचिव अमरिंदर सिंह बाहुबली ने बताया कि मीटिंग में प्राथमिक शिक्षक, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, लोक सेवा आयोग, tgt pgt, पुलिस भर्ती, दरोगा भर्ती, जितनी भी भर्तियां हैं उत्तर प्रदेश की, सभी से जुड़े छात्र व प्रतिनिधि शामिल होंगे। मीटिंग व अभियान को सफल बनाने के लिए डेलीगेसियों में संपर्क किया जा रहा है और इसके अलावा सोशल मीडिया में भी अपील की गई है।
उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार की रोजगार के सवाल को हल करने के बजाय आंकड़ेबाजी दिखा करके अपनी उपलब्धियों का बखान करने में ज़्यादातर दिलचस्पी ले रही है। प्रोपेगेंडा वही है कि हमने दो जो शिक्षा मित्रों की भर्तियां थी उनको पूरा करवा दिया है, दो पुलिस की बड़ी भर्तियां करवा दी हैं, उसी को बखान किया जा रहा है। और बहुत सारी भर्तियां हैं उत्तर प्रदेश में, कोई भी भर्ती निकाली नहीं जा रही है, चाहे वो दरोगा भर्ती हो, यूपी ट्रिपल एस सी हो, लेखपाल हो, बीडीओ हो, जूनियर असिस्टेंट हो, लोअर हो, बहुत सारी भर्तियों की परीक्षा ही नहीं हो रही हैं और इसी से विद्यार्थी नाराज हैं। और युवा मंच ने यह चेतावनी भी दी है कि अगर 31 तारीख तक tgt pgt का विज्ञापन जारी नहीं होता है, सात तारीख तक सोशल का इंटरव्यू की डेट घोषित नहीं की जाती है, तब जनवरी के प्रथम पखवाड़े में बहुत बड़ा प्रदर्शन पूरे प्रदेश भर यानी प्रदेश स्तरीय प्रदर्शन किया जाएगा, जिसकी जिम्मेदार केवल और केवल सरकार होगी। और ये बात सही भी है कि इस तरीके से आज भी कुछ विद्यार्थी गए थे प्रतियोगी छात्र मोर्चा और इन्होंने ज्ञापन दिया था कि जो 2016 के जो परिणाम है वो शीघ्र से शीघ्र घोषित किए जाएं, नई भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाए, सामाजिक विज्ञान का जो साक्षात्कार है उसकी भी डेट जारी की जाए। तो अब ज्ञापन देने का समय नहीं है, अब कुछ बड़ा करने का समय है और सभी विद्यार्थियों को एकजुट होना होगा। इतना मैं कहूँगा, जो भी विद्यार्थी चाहते हैं कि सरकार की जो रोजगार विरोधी नीति है, सरकार अपनी नीति को बदले और सरकार जितनी भी खाली पद हैं उनको भरे, इसके लिए कल ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी सलोरी में आए, इकट्ठे हों और अपनी बात कहें। नहीं तो पढ़ते रहिए इस तरीके के समाचार पत्र और लोग मिलेंगी भर्ती, रोज़ आपको देखने को मिलेंगी भर्तियां। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दें। इस वीडियो को तो कम से कम आपको शेयर करना ही चाहिए।